तो hello friends, welcome to easy English summary. तो आज की क्लास में हम पढ़ने वाले हैं क्लास टेंथ का एक मज़ेदार चैप्टर जिसका नाम है the Midnight Visitor. तो ये जो चैप्टर है इसके अंदर तीन मेन कैरेक्टर हैं, जिनमें से दो जो होते हैं वो सीक्रेट एजेंट होते हैं और एक रोमांटिक राइटर होता है। तो कहानी की शुरुआत होती है फॉरल नाम के एक रोमांटिक राइटर से, जो कि एक फ्रेंच होटल में जाता है ऑसिबल के साथ। जो ऑसिबल होता है वो एक सीक्रेट एजेंट होता है, लेकिन वो एक सीक्रेट एजेंट की तरह बिल्कुल भी नहीं दिखता। अच्छा, आप लोग खुद सोचिए, जब आप एक सीक्रेट एजेंट के बारे में सोचते हैं तो आपके दिमाग में कैसी इमेज बन के आती है कि उसने एक बड़ी सी हैट लगाई होगी, उसने गॉगल्स पहने होंगे, उसने एक बड़ा सा कोट पहना होगा और वो बहुत मिस्टीरियस सा दिख रहा होगा। लेकिन जो पॉसिबल है वो ऐसा बिल्कुल भी नहीं था। वो काफ़ी मोटा सा और अजीब सा दिखता था। वो बिल्कुल भी एक्टिव नहीं लग रहा था और उसे देखकर कोई भी नहीं कह सकता था कि वो एक सीक्रेट एजेंट है। लेकिन वो काफ़ी ज़्यादा इंटेलिजेंट था और इसका जो प्रूफ है वो हमें चैप्टर में भी देखने को मिलेगा। तो ये दोनों सिक्स फ्लोर पर जाते हैं, उस होटल के सिक्स फ्लोर पर जाते हैं और जो ऑसिबल है वो उस टाइम पे अपने आप को डिस्क्राइब कर रहा होता है फॉरल के सामने। वो कहता है, मुझे पता है कि तुम यही सोच रहे हो ना कि मैं तो यहाँ पर एक सीक्रेट एजेंट को देखने आया था ताकि तुम अपने बुक को लिख सको जो कि डिटेक्टिव के ऊपर होने वाली थी। जो फॉरल है वो एक बुक के ऊपर काम कर रहा है जो कि डिटेक्टिव के ऊपर है, तो शायद इसी वजह से वो अभी ऑसिबल के साथ है। हाँ, वैसे मैंने सोचा तो यही था कि जो डिटेक्टिव होगा वो डिटेक्टिव की तरह ही दिख रहा होगा। हाँ, लेकिन मैं तो कुछ अजीब ही दिखता हूँ, है ना? हम्म, दिखते तो हो। वैसे तुम्हें पता है मैं फ्रेंच और जर्मनी दोनों बोलना जानता हूँ और मेरी लैंग्वेज थोड़ी सी इस तरीके की अमेरिकन इसलिए है क्योंकि मैं बॉस्टन से 20 साल पहले यहाँ पर लाया गया हूँ पेरिस में, तो इसकी वजह से थोड़ी सी मेरी लैंग्वेज भी चेंज तुम्हें लगेगी। हाँ, मुझे वो पता चल रहा है। वैसे तुम यहाँ पर आए क्यों हो? ऐसा क्या काम है इम्पोर्टेंट? तुम्हें नहीं पता, एक बहुत ही इम्पोर्टेंट पेपर है जो कि मैं यहाँ पर कलेक्ट करने आया हूँ, जिसकी वजह से काफ़ी लोगों ने अपनी जान को गंवाया है। तुम सोच सकते हो कि वो पेपर्स कितने ज़्यादा इम्पोर्टेंट है और उन पेपर्स के पीछे जितना तमाशा होता है उसके अकॉर्डिंग मैं बता सकता हूँ कि आज भी कुछ ना कुछ तमाशा तो ज़रूर होगा, तुम्हें एंटरटेनमेंट देखने को ज़रूर मिलेगा। आ, मतलब ख़तरा भी हो सकता है, ख़तरों से खेलना तो हमारा काम ही होता है, हम आखिर एजेंट जो हैं। अच्छा चलो देखते हैं, कोई बात नहीं। फिर जो फॉरल है वो अपने कमरे के दरवाजे को जैसे ही खोलता है और लाइट्स को ऑन करता है, वहाँ पर एक पतला दुबला लंबा सा आदमी गन पॉइंट करके खड़ा हुआ होता है। उस आदमी का नाम मैक्स होता है और वो भी एक सीक्रेट एजेंट ही होता है, लेकिन वो दूसरी पार्टी का सीक्रेट एजेंट होता है जो कि सेम उन्हीं पेपर्स के लिए आया हुआ होता है। अरे मैक्स, कैसे हो?
हाँ मैं तो ठीक हूँ, तुम बताओ। अरे मैं बहुत बढ़िया हूँ। चलो अब बिना टाइम को वेस्ट किए एक काम करते हैं, अब तुम आराम से यहाँ पे बैठो, वो पेपर्स आने में अभी काफ़ी टाइम है, वो पेपर जैसे ही आएंगे मैं उन्हें लेकर चला जाऊँगा। वैसे भी वो जो पेपर्स हैं वो मेरे हाथ में ज़्यादा अच्छे लगेंगे। और उस इन्फॉर्मेशन का तुम करोगे भी क्या? हाँ वो तो पता चल ही जाएगा कि वो पेपर्स तुम्हारे हाथ लगते हैं या फिर मेरे हाथ लगते हैं। पेपर्स के अंदर जिन मिसाइल्स की इन्फॉर्मेशन है वो तुम्हारे हाथ तो कभी भी नहीं लगने दूंगा मैं, क्योंकि तुम लोग उसका गलत इस्तेमाल ही करोगे। हम चाहे उसका कैसे भी इस्तेमाल करें, लेकर तो वो पेपर्स मैं ही जाऊँगा। आराम से बैठ जाओ, अभी तो एक घंटा है उन्हें आने का। नहीं नहीं इकतीस मिनट हैं, वो साढ़े बारह बजे आने वाले हैं अप्रॉक्स। अच्छा कोई बात नहीं, वेट कर लेंगे। वैसे तुम्हें पता है ये जो बिल्डिंग है ना, ये पहले एक बेस हुआ करती थी और वो जो सामने बिल्डिंग है उसके पीछे ही एक लिविंग रूम हुआ करता था। और ये जो बिल्डिंग है ना, इसके नीचे जो फ्लोर है उस पे से उस बालकनी में से बार बार दो तीन बार लोग आ चुके हैं यहाँ पर। इसकी कंप्लेंट मैंने होटल वालों को की थी, लेकिन वो लोग कभी सुनते सुनते ही नहीं। अच्छा यहाँ नीचे बालकनी भी है? हाँ हाँ वहीं से तो लोग आ जाते हैं। अरे यार मुझे पता नहीं था, वरना मैं भी वहीं से आता। मैंने बिना बात के इतनी मेहनत करी। चलो कोई बात नहीं, अगली बार। हाँ ठीक कह रहे हो। फिर एकदम से जो दरवाज़ा है उस पर नॉक होती है। हम्म, कौन है अब यहाँ पर? तुमने किसे बुलाया है? तुम्हें लगता क्या है मैं पागल हूँ जो यहाँ पर बिना किसी प्रोटेक्शन के आऊँगा? मैंने पुलिस को पहले ही बुला लिया था, और देखो पुलिस अंदर आएगी तो बिना सोचे समझे तुम्हें गोली मार देगी और तुम मारे जाओगे। अच्छा तुम ज़्यादा तेज़ मत चलो, ऐसा है कुछ करो, मुझे नहीं पता कुछ भी। हम्म, मैं तो कुछ नहीं करने वाला, मैं तुम दोनों को गोली मार दूंगा। देखो मैं गन को पॉइंट करके बालकनी में जा रहा हूँ, और अगर तुम में से किसी ने भी कोई भी होशियारी की तो मैं तुम्हें गोली मार दूंगा। तो फिर जो मैक्स होता है वो धीरे धीरे पीछे खिड़की की तरफ जाता है और वो अपना एक पैर खिड़की की तरफ रख, अपने एक हाथ से सपोर्ट लेता है और वो खिड़की से पीछे की तरफ जाता है और वो वहीं पे गिर जाता है। फिर ये लोग दरवाजे को खोलते हैं और वहाँ पर एक वेटर होता है जिसका नाम हेनरी होता है। सर ये आपकी ड्रिंक जो आपने मंगाई थी। हाँ thank you so much. क्या तुम्हें ये बात पता थी कि वहाँ पुलिस नहीं है? हाँ मेरे को बिल्कुल पता थी ये बात। और तुम्हें पता है मज़े की बात, वहाँ पीछे कोई भी बालकनी नहीं है, वो नीचे ज़मीन पर गिर गया। तो अब वो वापस नहीं आएगा, सवाल ही नहीं उठता, वो अब वापस नहीं आ पाएगा। और वो पेपर्स भी अब मेरे हो चुके हैं। तुम तो सच में बहुत ज़्यादा इंटेलिजेंट हो, मैंने कहा था ना तुम्हें कुछ ना कुछ एंटरटेनमेंट देखने को ज़रूर मिलेगा। तो इसी के साथ ये जो चैप्टर है ये एंड हो जाता है। तो इस चैप्टर में सिर्फ इतना ही। इस तरीके की और समरी जानने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.